कलेक्टर इलैया राजा धीरे धीरे इंदौर की तासीर और अधिकारियों को समझने के बाद अपनी कार्यशैली दिखाने लगे हैं। कार्य में लापरवाही बरतने पर उन्होंने सोमवार को समय सीमा बैठक के दौरान पाँच अधिकारियों को शोकाज नोटिस जारी कर दिए। उन्होंने सभी विभागों के प्रमुख अधिकारियों को निर्देश भी दिए हैं कि सीएम हेल्पलाइन के प्रकरणों को गंभीरता से लेते हुए उसका तुरंत निराकरण करें। देखिए खास रिपोर्ट। इंदौर कलेक्टर का पदभार ग्रहण करने के बाद कलेक्टर इलैया राजा ने सोमवार को दूसरी समय सीमा बैठक ली। पहली समय सीमा बैठक में उन्होंने अधिकारियों को समझाइश दी थी कि वह सीएम हेल्पलाइन को गंभीरता से ले और कार्यालय में आने वाले सभी आवेदकों की समस्याओं को सुनकर उसके निराकरण की दिशा में ही काम करें। अपनी दूसरी बैठक में समीक्षा के दौरान जब उन्होंने पाया कि पाँच विभागों के अधिकारी सीएम हेल्पलाइन को लेकर गंभीर नहीं हैं, तो उन्होंने जिला शहरी अभिकरण अधिकारी और जिला कौशालय अधिकारी सहित पाँच अधिकारियों को शोकाज नोटिस जारी कर दिया।
नहीं, वो ठीक है, वो नॉर्मल है ना प्रक्रिया है। पिछले मीटिंग का है ना कुछ डायरेक्शंस दिए हैं, गंभीरता से लेने के लिए ना डायरेक्शन दिया है। एक एक चीज़ें हम लोग है ना मिनिटाइज भी कर रहा है, ऑफकोर्स हमारे नॉलेज में भी है, तो ऑफिसर्स है ना उसको इनिशिएटिव लेने के लिए ना बात आ रही है। जैसे कि ट्रेशरी में ना फेल्ड ट्रांजैक्शंस हैं, हमने हर डिपार्टमेंट को कहा है कि ऐसे कितने भी फेल्ड ट्रांजैक्शन उसको इमीडिएटली प्रोसेस करो, सो that beneficiary का खाता में पैसा जाना है तो उसमें डिले ना हो। सो डिले का कारण है ना बहुत कुछ हो सकता है, हो सकता है कि है ना कुछ खाता नंबर गलती डाला हुआ वो, फिर लोगों को परेशानी है ना होना पड़ रहे हो, फिर उसमें है ना फिनेंशियल इरेगुलरिटीज़ भी है ना होने का ना संभावना रहती है। तो उसमें है ना कुछ लोगों के ना लापरवाही थी, उनको है ना नोटिस इशू किया है। I think धीरे धीरे हम लोग है ना हर सप्ताह के ना समीक्षा में इसको है ना सुधारेंगे।
कलेक्टर इलैया राजा टी ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वे सीएम हेल्पलाइन के प्रकरणों को गंभीरता से पूर्ण करें। सीएम हेल्पलाइन में लंबित प्रकरणों की विभागवार विस्तृत समीक्षा करते हुए कहा कि प्रकरणों के निराकरण में लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। लापरवाही और उदासीनता बरतने वाले अधिकारियों एवं कर्मचारियों के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने सभी विभाग प्रमुखों को अपने अपने कार्यालय में विशेष सफाई अभियान चलाने के भी निर्देश दिए। उन्होंने अधिकारियों से कहा कि कार्यालय प्रमुख अपने कार्यालय में पदस्थ अन्य कर्मचारियों की समस्याएं सुने और उन्हें मोटिवेट करें। इससे कार्यालय का माहौल बदलेगा और कार्य करने की क्षमता में वृद्धि होगी।
I think CM helpline की उनके पास है ना सभी लोकल बॉडी वाइज है ना कितने शिकायतें हैं उसका पूरा डिटेल प्रॉपरली हो जाना चाहिए था। लास्ट टीएल मीटिंग में भी कहा है कि सभी ऑफिसर्स है ना अपना डिटेल्स हमेशा है ना अपने पास रखें। सो, समीक्षा की है ना फॉर्मेट्स है सभी लोगों के पास हैं, सो कहीं ना कहीं उनके पास है ना अवेलेबल नहीं था, इसलिए उनका एक नोटिस इशू किया।
कलेक्टर ने स्पष्ट संकेत दे दिए हैं कि यदि आगामी समय सीमा बैठक के दौरान इसी तरह की लापरवाही सामने आई तो कई अधिकारी कार्रवाई की जद में आएंगे। Bureau report, MP news, Indore.